हेलो स्टूडेंट्स, बेटा लास्ट वीडियो में हमने Exercise 1C स्टार्ट की थी, जिसके क्वेश्चन नंबर सेवन तक हमने कंप्लीट कर लिए थे। आज की वीडियो में हम कवर करेंगे क्वेश्चन नंबर एट से लेकर सिक्सटीन तक। बहुत ही इजी क्वेश्चन हैं। आई सजेस्ट यू वीडियो को थ्री फोर टाइम ज़रूर देखें ताकि हर एक क्वेश्चन आपको क्लियर हो जाए। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट को हम यहाँ पर सबसे पहले केयरफुली रीडिंग कर लेते हैं। Use the distributive distributivity of multiplication of rational numbers over addition to simplify. हमें यूज़ करनी है डिस्ट्रीब्यूटिविटी ऑफ मल्टीप्लिकेशन, यानी हमें डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी जो कि मल्टीप्लाई की होती है वो इसमें यूज़ करनी है हमको ओवर एडिशन पर। इसका एक मीनिंग मैं आपको समझा देता हूँ। अगर हमारे पास तीन नंबर है ए बी सी और बी प्लस सी को हमने ऐड किया हुआ है, तो ए से मल्टीप्लाई जब भी होगी तो ए की मल्टीप्लाई बी से प्लस और ए की मल्टीप्लाई सी से, कुछ इस तरह से हमारी मल्टीप्लाई होती है। तो ये हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी होती है। तो इसका यूज़ करके हमको क्या करना है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो सबसे पहले ए पार्ट को एज इट इज़ हम राइट कर लेंगे, राइट। इसके बाद हम क्या करने वाले हैं, सेवन अपॉन फोर की मल्टीप्लाई करेंगे फाइव अपॉन एट से और बीच में प्लस का साइन है, प्लस लगा देंगे। Again seven upon four multiply one upon two. अब हम क्या करने वाले हैं, सेवन इंटू फाइव को थर्टी फाइव राइट कर देंगे, फोर एट ज़ा मल्टीप्लाई कर देंगे फोर से एट की, ठीक है, फोर एट ज़ा थर्टी टू हो जाएगा। प्लस इसी तरह यहाँ पर हम क्या करेंगे, सेवन वन ज़ा सेवन एंड फोर टू ज़ा एट, इस टाइप से राइट कर देंगे। अब आपको एलसीएम लेकर सॉल्व करना आता है, इसको हम कुछ इस तरह से सॉल्व कर लेंगे। हमारा एलसीएम आ जाएगा थर्टी टू, ठीक है। तो थर्टी फाइव वन जा थर्टी फाइव हो जाएगा, राइट। और एट से जब थर्टी टू को डिवाइड करते हैं फोर आएगा, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट। अब ऊपर की दोनों टर्म हमारी ऐड हो जाती हैं, तो जब ऐड करने पर आपका पास कितना आ जाएगा, सिक्सटी थ्री आ जाएगा, अपॉन में थर्टी टू हो जाएगा। ये आपका आंसर हो गया है। इजी क्वेश्चन था। चलिए सेकंड पार्ट करते हैं। सेकंड पार्ट में भी क्वेश्चन को हमें एज इट इज़ राइट कर लेना है। इसके बाद का स्टेप मैं आपको राइट कर देता हूँ। तो माइनस का थ्री बाई एट, इसका मल्टीप्लाई होगा फोर अपॉन सेवन से, ठीक है, और प्लस का साइन लगेगा। फिर माइनस का थ्री बाई एट जो बाहर था इसका मल्टीप्लाई होगा माइनस का इलेवन अपॉन सेवन से। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर फोर वन ज़ा फोर टू ज़ा यहाँ कट हो जाएगा, तो हमारे पास क्वांटिटी बन के आएगी माइनस का थ्री वन ज़ा थ्री अपॉन टू सेवन ज़ा फोर्टीन, प्लस का साइन लगेगा, ठीक है, ब्रैकेट लगाएंगे और यहाँ पर माइनस और माइनस को हम पॉजिटिव बना लेते हैं, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, राइट। इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री अपॉन एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, ठीक है। तो एलसीएम हमारे पास आ जाएगा फिफ्टी सिक्स। तो यहाँ पर राइट करेंगे minus three into fourteen four ज़ा फोर राइट कर देंगे plus thirty three multiply fifty six one ज़ा दैट इज, तो ये हो जाएगा हमारे पास वैल्यू थ्री फोर ज़ा twelve minus twelve plus thirty three upon fifty six. Thirty three में से ट्वेल्व को हम माइनस कर देंगे, ट्वेंटी वन आ जाएगा हमारे पास, twenty one upon fifty six, that is our answer. तो ये हमारा आंसर हो गया है। इजी क्वेश्चन था, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब हमारे पास है इसका थर्ड पार्ट। तो थर्ड पार्ट में सबसे पहले क्वेश्चन को एज इट इज़ राइट कर लेना है। उसके बाद जो बाहर हमारे पास लिखा हुआ है एलिमेंट यानी माइनस का टू बाई फाइव, इसकी मल्टीप्लाई करेंगे अंदर ब्रैकेट वाले से थ्री अपॉन एट प्लस का साइन लगाएंगे, ठीक है, ब्रैकेट लगाएंगे, माइनस का टू फाइव की टू अपॉन फाइव की मल्टीप्लाई हो जाएगी फिर से माइनस ट्वेंटी फाइव से, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव हमारा पास हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ जाएगा, टू वन ज़ा एंड टू फोर ज़ा, तो हमारे पास क्या बन के आया यहाँ पर थ्री वन ज़ा थ्री, माइनस लगा देंगे पहले, और फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ठीक है, प्लस अब आप यहाँ देख पा रहे हैं minus two multiply minus five minus minus plus हो जाएंगे, ये हो जाएगा टेन, करेक्ट। इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगी quantity minus three plus twenty ten जा two hundred upon twenty, that gives one ninety seven upon twenty. तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर एट कंप्लीट हो गया है, सारे पार्ट्स हमने कर लिए हैं। अब करेंगे question number nine. Question number nine, find the multiplicative inverse, it means reciprocal. तो हमें रेसिप्रोकल फाइंड करना है, यानी मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स फाइंड आउट करना है। किसी भी नंबर के लिए हमेशा ध्यान रखिएगा, अगर ए अपॉन बी कोई हमारे पास नंबर है तो इसका जो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स यानी रेसिप्रोकल जो होगा वो क्या होगा, हमेशा के लिए बी अपॉन ए होगा। साइन बिल्कुल भी नहीं बदलेगा और न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में चेंज हो जाता है, डिनोमिनेटर न्यूमरेटर में चेंज हो जाता है। तो यहाँ पर हम करेंगे फर्स्ट वाला क्वेश्चन। तो सिक्स लिखा हुआ है, सिक्स का मतलब हो गया सिक्स अपॉन वन। तो जब हम मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स यानी रेसिप्रोकल निकालेंगे, चाहे तो आप मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स लिखिए या रेसिप्रोकल, एक ही बात है, ठीक है। तो रेसिप्रोकल ऑफ सिक्स आप लिखेंगे तो आ जाएगा हमारे पास वन अपॉन सिक्स, ठीक है, क्लियर। इसी तरह जब हम लिखेंगे reciprocal minus minus twenty three का, सेकंड पार्ट में हमारे पास क्या है माइनस ट्वेंटी थ्री, तो हम साइन को वही रखेंगे और ट्वेंटी थ्री का मतलब क्या हुआ ट्वेंटी थ्री अपॉन वन, इसका मतलब रेसिप्रोकल जब लेंगे वन अपॉन ट्वेंटी थ्री, तो ये माइनस का वन अपॉन ट्वेंटी थ्री आ गया है, ठीक है।
इसी तरह से हमको किसका करना है? इलेवन अपॉन ट्वेंटी का। तो इलेवन अपॉन ट्वेंटी का कितना हो जाएगा? ट्वेंटी अपॉन इलेवन। आप वीडियो को पॉज कर करके सारे स्टेप राइट कर लीजिएगा। सेम इसी से इसी तरह से हमें करना है। इसके बाद है हमारे पास number minus nineteen upon sixteen, तो इसका हमारे पास आंसर आ जाएगा माइनस का सिक्सटीन अपॉन नाइनटीन। ठीक है, रेसिप्रोकल हमेशा ध्यान रखेंगे क्या होता है। रेसिप्रोकल एक ऐसा नंबर होता है जिसकी रेसिप्रो गिवन नंबर से मल्टीप्लाई करने पर हमारे पास वन आ जाता है। ठीक है, इट मीन्स न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर और डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर हम बदल देते हैं। इसके बाद हमारे पास दूसरा नंबर है फिफ्थ पार्ट में इलेवन अपॉन माइनस फाइव, तो इसका रेसिप्रोकल कितना हो जाएगा? हो जाएगा माइनस का फाइव अपॉन इलेवन। ठीक है, इसके बाद ये जो हमारे पास नंबर है six part, six part minus seven upon minus eight है। अब माइनस से माइनस को कैंसिल कर देंगे तो हमारे पास ये नंबर दिखाई देगा आपको पॉजिटिव। तो आपको राइट करना है reciprocal of minus seven minus से माइनस कर दिया सेवन अपॉन एट, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी एट अपॉन सेवन। ठीक है, इस तरह से ये सारे क्वेश्चन आपको इसी टाइप से करने हैं। जैसे आपके पास दे रखा है four upon five multiply fifteen upon eight, तो पूरे का पूरा रेसिप्रोकल होगा five upon four multiply eight upon fifteen. ठीक है, अगर इसको आप ऊपर नीचे कट करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। फोर टू से कट जाएगा, फोर फाइव वन जा फाइव थ्री से कट जाएगा, इसका आंसर टू बाई थ्री भी आप राइट कर सकते हैं। ठीक है, ये हो गया। इसके बाद हमको क्या करना है, zero multiply two by nine, इसकी वैल्यू कितनी होगी, जीरो होगी, और जीरो का रेसिप्रोकल नॉट डिफाइंड होता है। ठीक है, क्या होता है, नॉट डिफाइंड। अब क्वेश्चन नंबर हमारे पास है ट्वेल्व। क्वेश्चन ट्वेल्व को सबसे पहले हम रीडिंग कर लेते हैं। इवैल्यूएट दिस वन, आपको दे रखा है five upon nine divide by fifteen upon thirty six एक ब्रैकेट में, फिर डिवाइड का साइन, दूसरे ब्रैकेट में हमारे पास माइनस फाइव बाई सिक्स। तो ये क्वेश्चन है। सबसे पहले क्वेश्चन को एज इट इज हम राइट करेंगे। ठीक है, चलिए सबसे पहले सॉल्व करने के लिए सबसे पहले क्वेश्चन को राइट करना हमारे पास ज़रूरी है। क्वेश्चन को हम राइट इस टाइप से कर लेते हैं। ये हो गया हमारे पास फाइव अपॉन नाइन, ठीक है, divide by fifteen upon thirty six, bracket right कर दिया, दूसरा साइन लगाएंगे डिवाइड का और यहाँ पर हम लिखेंगे माइनस का फाइव बाई सिक्स। सबसे पहले ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं। ब्रैकेट को सॉल्व करने के लिए फाइव अपॉन नाइन को एज इट इज करके मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे और रेसिप्रोकल कर देंगे थर्टी सिक्स अपॉन फिफ्टीन। ठीक है, ये हमारे पास आ गया और डिवाइड का साइन लगाकर हम माइनस फाइव बाई सिक्स को एज इट इज़ अभी राइट कर देते हैं। अब यहाँ से फाइव वन ज़ा और फाइव थ्री सा कट जाएगा, नाइन वन ज़ा नाइन फोर ज़ा हो जाएगा। ऊपर की ऊपर मल्टीप्लाई हो गई हमारे पास फोर और नीचे की हो गई थ्री। इस डिवाइड के साइन को, ये जो डिवाइड का साइन है, इसको हम हटाकर मल्टीप्लाई लगा देंगे और रेसिप्रोकल कर देंगे तो आ जाएगा हमारे पास माइनस का सिक्स बाई फाइव। अब हमारे पास थ्री वन ज़ा और थ्री टू ज़ा कट जाएगा, ऊपर की मल्टीप्लाई हो जाएगी फोर टू ज़ा एट और नीचे की मल्टीप्लाई होगी वन फाइव ज़ा फाइव। एक साइन हमारे पास माइनस का है वो हम यहाँ पुट कर देंगे, तो ये फर्स्ट पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया है। ठीक है, चलिए अब करेंगे सेकंड पार्ट। अब इसका सेकंड पार्ट है हमारे पास, ठीक है, सेकंड पार्ट को देख लेते हैं, सेम ऐसे ही जैसे हमने फर्स्ट पार्ट किया है। तो यहाँ पर हमारे पास है minus three upon twenty nine divide by nine upon eighty seven, एक ब्रैकेट में है, फिर डिवाइड का साइन है आपके पास और माइनस वन अपॉन सेवन से आपको डिवाइड करना है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन को एज इट इज़ राइट करना है सबसे पहले तो। ठीक है, क्वेश्चन राइट करने के बाद आगे की प्रोसेसर मैं आपको बता देता हूँ। Minus three upon twenty nine divide nine upon eighty seven, इसको ब्रैकेट में राइट कर देते हैं और डिवाइड का साइन लगाकर हम राइट कर देते हैं माइनस का वन बाई सेवन। अब हमें क्या करना है, minus three upon twenty nine को एज इट इज़ करना है राइट, मल्टीप्लाई का साइन लगाकर एट्टी सेवन अपॉन नाइन कर देना है। थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन कर देंगे, ट्वेंटी नाइन थ्री ज़ा हमारे पास होते हैं कितने, एट्टी सेवन, थ्री से थ्री वन टाइम्स कट जाएगा। तो यहाँ पर इसको ब्रैकेट को क्लोज करके, ठीक है, और यहीं पर हम मल्टीप्लाई का साइन लगा देते हैं और रेसिप्रोकल कर देते हैं, माइनस का सेवन अपॉन वन हो जाएगा। तो हमारे पास अंदर ब्रैकेट के अंदर जो क्वांटिटी आएगी वो आएगी माइनस की वन, ठीक है, और ये बाहर आ गया माइनस का सेवन, ठीक है, तो दोनों की मल्टीप्लाई होगी, प्लस का साइन आ जाएगा और सेवन वन जा सेवन, ये हमारा आंसर आ गया है। ठीक है, तो सेकंड पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास थर्टीन एम सी क्यू। तो थर्टीन एम सी क्यू हमारे पास है यहाँ पर, which property of multiplication is not involved in the following. तो इसका ऑप्शन यहाँ पर है C part, commutative property. Commutative property होती है A multiply B equal to B multiply A, तो ये प्रॉपर्टी यहाँ पर यूज़ नहीं हुई है। ठीक है, तो आप इसको देख लीजिएगा ध्यान से, ऑप्शन नंबर सी सही हो गया हमारा। इसी तरह क्वेश्चन नंबर हमारे पास फोर्टीन है। फोर्टीन क्वेश्चन को पहले हमें सॉल्व करना है और उसके बाद हम फाइंड आउट करेंगे कि हमारा आंसर कौन सा ऑप्शन है। तो सबसे पहले क्वेश्चन को एज इट इज़ राइट कर देंगे। ठीक है, इस क्वेश्चन को एज इट इज़ यहीं पर मैं आपको शो कर रहा हूँ कि ये हमने क्वेश्चन राइट कर लिया है। इसके बाद का स्टेप मैं आपसे लिख रहा हूँ। तो माइनस का थर्टी सिक्स हमारे पास होगा मल्टीप्लाई माइनस का thirty five upon seventy six multiply nineteen upon fifteen multiply, और ये जो इन्वर्स है इसको हम क्या करने वाले हैं, minus two by three write करेंगे तो पॉजिटिव हमारे पास पावर बन जाएगी। ठीक है, नाइनटीन वन ज़ा नाइनटीन फोर ज़ा कट कर देंगे, फोर से इसको फोर नाइन ज़ा कट कर देंगे, थ्री से इसको थ्री थ्री ज़ा कट कर देंगे, थ्री वन ज़ा और थ्री फाइव ज़ा कट हो जाएगा, फाइव से ये फाइव सेवन ज़ा कट हो जाएगा। इस तरह जब भी हम ऊपर नीचे कट करेंगे तो हमारे पास केवल ये क्वान्टिटी बचेगी, कितनी, माइनस के टू से सेवन की मल्टीप्लाई हो गई, माइनस का फोर्टीन हमारे पास आंसर आ गया है। ठीक है, तो हमारा जो कौन सा ऑप्शन सही हो गया, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, तो ये आप आंसर राइट कर लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। मैं यहाँ पर आपको इरेज करके ऑप्शन बी पर टिक लगा देता हूँ, तो हमारा ऑप्शन हो गया है बी करेक्ट। ठीक है, question number fourteen complete. Next question है हमारे पास fifteen, which of the following statement is true, कौन सा स्टेटमेंट इसमें ट्रू है। तो सब जितने भी ऑप्शन आपको दे रखे हैं सबको केयरफुली वॉच कीजिएगा, कौन सी प्रॉपर्टी फॉलो हो रही है, कहाँ नहीं हो रही है। तो हम देख पा रहे हैं यहाँ पर हमारा जो सी ऑप्शन है, ज़ीरो को डिवाइड करते हैं हम जब किसी rational numbers से तो हमारे पास ज़ीरो ही आएगा, तो हमारे पास ये प्रॉपर्टी ट्रू हो जाती है, तो ऑप्शन नंबर हमारा सी सही हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर हमारे पास फिफ्टीन कंप्लीट हो गया है। अब लास्ट क्वेश्चन है हमारे पास सिक्सटीन। सिक्सटीन को हम करेंगे, सबसे पहले रीडिंग कर लेते हैं। Subtract the additive inverse of five upon six. Additive inverse of five upon six को हमें सब्ट्रैक्ट करना है किसमें से, multiplicative inverse of this one, ये जो आपको दे रखा है minus five by seven multiply fourteen upon fifteen. तो सबसे पहले हम इस टर्म को राइट करेंगे, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालना है हमें इसका, तो डायरेक्टली राइट कर देंगे, तो इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स हो जाएगा minus seven upon five multiply fifteen upon fourteen, और इसको एक ब्रैकेट में राइट कर दिया। इसमें से माइनस करना है, क्या माइनस करना है इसमें से, फाइव अपॉन सिक्स का एडिटिव इनवर्स, जो कि माइनस का फाइव अपॉन सिक्स होता है। ठीक है, अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, सेवन वन जा सेवन टू जा कट हो जाएगा, फाइव वन जा फाइव थ्री जा कट हो जाएगा। तो हमारे पास जो क्वांटिटी निकल गई ये अंदर ब्रैकेट के वाई माइनस का थ्री बाई टू, ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, ठीक है, फाइव बाई सिक्स। इसको हम सॉल्व कर लेते हैं, सिक्स हमारा एलसीएम आ जाता है, तो यहाँ पर हो जाएगा minus three multiply two three ज़ा सिक्स प्लस फाइव वन जा सिक्स वन जा सिक्स, तो हमारे पास आ गया माइनस का nine plus five upon six, that gives four upon six, और इसकी वैल्यू हमारे पास कितनी हो जाएगी, और यहाँ पर माइनस का साइन जरूर लगा देंगे क्योंकि नाइन हमारा ग्रेटर है, तो माइनस का फोर बाई सिक्स आ गया और टू से कट जाएगा, माइनस का आ जाएगा टू बाई थ्री। ठीक है, ये हमारा आंसर आ गया है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का। तो इसको आप राइट कर लीजिएगा नीट एंड क्लीन।
तो स्टूडेंट हमने ये एक्सरसाइज आज कंप्लीट कर ली है, सारे क्वेश्चन हम कर लिए हैं। इस वीडियो को थ्री फोर टाइम जरूर देखिए ताकि आपको हर एक क्वेश्चन क्लियर हो जाए। फिर भी कोई प्रॉब्लम हो तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाके आप पूछ सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं अपना हेल्पलाइन नंबर भी आपको प्रोवाइड करता हूँ, व्हाट्सअप नंबर प्रोवाइड करा देता हूँ, वहाँ पर भी आप अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं। वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इसका बेनिफिट ले पाएँ। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में इससे आगे की एक्सरसाइज हम लेकर आएंगे।